Hello everyone, बच्चों स्वागत है आपका काउंसलिंग अड्डा 247 पे। बच्चे यहाँ पे आपको सारी कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलती है। आज मैं आपको बताऊंगा कि ayush counselling का रिजल्ट राउंड वन का Declared हो चुका है, यानी BAMS, BHMS, BUMS, BNYS इन सब में किसी में भी अगर आपको एडमिशन लेना है ऑल इंडिया कोटा के थ्रू तो उसका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। तो आइए कैसे देखते हैं, कहां जाना है, क्या कट ऑफ गई, सब बताऊंगा डिटेल में, पूरी वीडियो देखना, ध्यान सुनो बच्चे। आप चली जाइएगा, बस A S triple C counselling डाल दीजिएगा या all India quota AYUSH counselling डाल दीजिएगा और पहली ही वेबसाइट ये वाली ओपन कर लीजिएगा। आप जब वेबसाइट ओपन करेंगे तो इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से बन के आ जाएगा साहब, ये देखिए। अब इसमें यूजी काउंसलिंग में चले जाइएगा, यूजी काउंसलिंग पे क्लिक करिएगा, फिर से वापस से यूजी काउंसलिंग का पेज खुल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे BMS, BSMS, BUMS, BHMS, B pharma, ITRA इन सब की सीट्स की यहाँ पे काउंसलिंग होगी। और ये देखिए यहाँ पे आ चुका result, that the provisional result for round one of AYUSH counselling, ठीक है। आप इसको ओपन कर लीजिए, यहां पे आपको आपका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। यहां रैंक दे रखी है, ऑल इंडिया अलॉटेड कोटा, किस कोटा से आपको कॉलेज मिला है, कौन सा इंस्टीट्यूट अलॉट हुआ है, कौन सा कोर्स अलॉट हुआ है, किस कैटेगरी के थ्रू आपको अलॉट हुआ है साहब, ठीक है। नहीं हो सकता देखिए कैंडिडेट की हो सकता कैटेगरी General हो, उसको ओपन कैटेगरी से कॉलेज अलॉट हुआ हो साहब, ठीक है। नहीं आप ये देख सकते हैं साहब, इसमें सभी का इंफॉर्मेशन दे रखी। अच्छा, यहां पे प्राइवेट आयुर्वेदिक कॉलेजों की काउंसलिंग नहीं होती है। यहां पे सेंट्रल इंस्टीट्यूट्स हो गया, नेशनल इंस्टीट्यूट्स हो गया, गवर्नमेंट सीट्स, गवर्नमेंट कोटा के हो गया, और या फिर गवर्नमेंट एडेड हो गया या डीम्ड यूनिवर्सिटी, इन्हीं की क्या होती है, काउंसलिंग होती है। आओ मैं अब एक एक करके सबकी कट ऑफ बता देता हूं। ये बहुत 190 पेज की पूरी शीट है, आप इसमें अपनी रैंक की रैंक ढूंढ लीजिएगा और आपको आपका रिजल्ट पता चल जाएगा। अगर मैं यहां पे कट ऑफ्स की बात कर लेता हूं तो एक एक करके कट ऑफ की बात करता हूं कि BAMS की ऑल इंडिया कोटा की राउंड वन की कट ऑफ जो गई है वो General यानी कि ओपन कैटेगरी के लिए ऑल इंडिया रैंक जो है वो 90,534 यानी 528 नंबर पे, 588 नंबर पे आराम से कॉलेज मिल चुका है। लेकिन याद रखिएगा मैंने इसमें सभी को काउंट किया है, ठीक। EWS कोटा की जो कट ऑफ गई वो 589 गई है, यानी कि 90,377। ओबीसी, OBC कोटा के लिए 587 गई हुई है साहब। SC कैटेगरी के लिए 466 गई है और ST कैटेगरी के लिए 428 नंबर कट ऑफ गई है साहब। अगर मैं BHMS की बात करूं ऑल इंडिया कोटा राउंड वन की साहब, ठीक है ना, कि क्या क्या कट ऑफ गई है, तो BHMS की देख लीजिएगा, General कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ गई वो 532 है, EWS के लिए 511 है, OBC कैटेगरी के लिए 523, SC कैटेगरी के लिए 422 और ST कैटेगरी थ्री थ्री सेवेंटी सिक्स, और ये ऑल इंडिया रैंक्स है इनकी साथ, ठीक।
अगर जो सबसे इंपॉर्टेंट है साहब BUMS, BUMS की अगर बात करूं, ठीक है ना, BUMS की जो कट ऑफ गई है वो General कैटेगरी के लिए 587, EWS के लिए 557 और OBC के लिए 561, ST के लिए 459 और ST कैटेगरी के लिए 400 गई है। और ये इनकी ऑल इंडिया रैंक है साहब। हाँ, जिस इंपॉर्टेंट की बात कर रहा था ना, बीएचयू, सभी की नजर बीएचयू पे रहती है कि बीएचयू की कट ऑफ कितनी गई है BAMS की। तो बीएचयू में जो BAMS की कट ऑफ गई वो काफी ज्यादा गई, 648 मार्क्स, यानी कि लगभग अट्ठाईस हजार चार सौ चौवन रैंक गई। या फिर अगर मैं बात करूं EWS कैटेगरी की तो 645 यानी कि तीस हजार आठ सौ पांच all India rank, OBC category की 645 इसकी रैंक गई है तीस हजार सात सौ छप्पन और SC कैटेगरी के लिए 530 यानी कि एक लाख तिरसठ हजार दो सौ अट्ठाईस ऑल इंडिया रैंक और ST कैटेगरी के लिए 515 यानी कि एक लाख चौरासी हजार तीन सौ सैंतीस ऑल इंडिया रैंक साहब कट ऑफ गई हुई। अगर मैं बात करूं NIA Jaipur, national institute of Ayurveda Jaipur की बात करूं, यहां पे जो बीएम, BAMS बच्चे, ये BAMS है, ठीक है, यहां पे जो BAMS की कट ऑफ गई हुई है, ठीक है ना, दिस इज द BAMS, यहां पे जो BAMS की कट ऑफ गई ये भी बच्चे BAMS है, ठीक। यहां पे जो BAMS की कट ऑफ गई है वो General कैटेगरी के लिए 646 गई हुई है, EWS के लिए 644, OBC के लिए 642, SC कैटेगरी के लिए 534 और ST के लिए 503, यानी बीएचयू से जस्ट बाद यही क्लोज हुआ है साहब एनआईए जयपुर। बहुत ही बढ़िया इंस्टीट्यूट है आयुर्वेदा का, या फिर बोलूं साहब BAMS का। तो ये कुछ कट ऑफ थी बच्चे किसकी, BAMS की, BHMS की, BUMS की। इसके अलावा बीएचयू की मैंने बता दी और एनआईए की बता दी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थी। ये सारी कट ऑफ है। राउंड 2 में थोड़ी सी कट ऑफ और खिसकेगी, यानी कि 1 लाख तक आप मान के चलिए आप सिक्योर हैं, 1 लाख तक आपको आयुर्वेदा BAMS मिल जाएगा अगर आप General कैटेगरी से। बाकी आपको कोई और इंफॉर्मेशन चाहिए होगी तो उसे कमेंट करना मत भूलिएगा। और हाँ, जिन लोगों को कॉलेज अलॉट हो गया है तो आप जाके वहां एडमिशन ले सकते हैं। आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। थैंक यू, जय हिंद।